निफ्टी के डेली एनालिसिस में आपका स्वागत है। निफ्टी ने शुक्रवार को अपना क्लोज दिया था 22,023 पे, जो पिछले क्लोज से लगभग 123 पॉइंट माइनस नीचे आके मार्केट ने अपना क्लोज दिया है। ध्यान से अगर देखा जाए तो मार्केट का इस ट्रेंड लाइन के नीचे शुक्रवार का दूसरा दिन था। शुक्रवार को मार्केट ट्रेंड लाइन के नीचे आया जरूर, कोशिश किया दोबारा ट्रेंड लाइन को क्रॉस करने की, लेकिन इस जगह मार्केट असफल रहा। देखेंगे ध्यान से तो मार्केट पूरी तरीके से असफल रहा इस ट्रेंड लाइन को तोड़ने में। अगले दिन मार्केट गैप डाउन होता है और यहां पर एक अच्छी बात है कि मार्केट में एक इनसाइड कैंडल है और नजदीक से अगर इसको देखा जाए तो मार्केट ने एक सपोर्ट यहां पे क्रिएट किया है। इस सपोर्ट को अगर मैं आपको दिखाऊं तो एक हॉरिजॉन्टल लाइन के साथ ये सपोर्ट क्रिएट हमें होता हुआ नजर आएगा। इसको भी मैं हटा भी दूंगा, लेकिन इस सपोर्ट को ध्यान से देखिए। इस तारीख को, मतलब मैं बुधवार की बात कर रहा हूं, बुधवार को मार्केट ने 21,911 पे अपना लो लगाया था। उसी तरीके से गुरुवार को भी मार्केट ने 21,911 पे अपना लो लगाया था और जो शुक्रवार था वो एक इनसाइड कैंडल बना है। अब यहाँ पे मार्केट का पूरी तरीके से जो मार्केट जिस पल अब ये 21,921 को मार्केट जैसी ब्रेकडाउन देगा, देखिए मार्केट कल अगर गैप डाउन होता है, गैप अप होता है, कहीं पे भी ओपन हो, जिस क्षण मार्केट इस लेवल को, कौन सा लेवल, 21,911 के लेवल को मार्केट गैप डाउन जैसे जैसे ही ब्रेक करेगा, याद रखिए मार्केट में तेज और बहुत तेज गिरावट आएगी। उसके दो मुख्य कारण। सबसे पहला कारण कि मार्केट इस ट्रेंड लाइन को, ट्रेंड लाइन नहीं माफ कीजिएगा, इस सपोर्ट को मार्केट ब्रेकडाउन देगा, नंबर एक। और ये सपोर्ट कोई साधारण सपोर्ट नहीं है। आप अगर ध्यान से देखेंगे तो ये सपोर्ट बहुत पुराना है। देखिए फरवरी से ये सपोर्ट, पहले तो फरवरी तक तो ये पूरी तरीके से एक रेजिस्टेंस था, बाद में फिर ये सपोर्ट बना है। कब? 15 तारीख के, फरवरी के 15 तारीख के बाद से सपोर्ट बना है। फिर ये सपोर्ट बनता गया बनता गया, मार्केट इसके ऊपर ट्रेड करता गया, फाइनली अब फिर से उसी जगह पर है। लेकिन साथ में हमें इस बात को भी नहीं भूलना चाहिए कि मार्केट में भले ही अभी एक ट्रेंड लाइन को मार्केट ने ब्रेकडाउन दिया है, लेकिन इस जगह पे मार्केट कुछ समय और बिता सकता है। इस बात को हमें भूलना नहीं चाहिए। हाँ, हमें तैयार रहना चाहिए इस नंबर के लिए, 21,911 के लिए हमें तैयार रहना चाहिए कि मार्केट जिस पल इसके नीचे आएगा हमें तुरंत एक पुट तो लेना ही चाहिए, लेना पड़ेगा भी अगर पैसे कमाना है तो, क्योंकि ये मोमेंटम मार्केट इतना तेज करेगा यहां से बहुत तेज तरीके से मार्केट यहां से नीचे चला जाएगा। हाँ, पर याद रखिएगा कि यह कम समय के लिए होगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे ये जो कैंडल है अगर देखेंगे तो ये मार्च महीने का 29 तारीख का कैंडल था। मार्केट ने इसके नीचे गया पर इस ट्रेंड लाइन की वजह से मार्केट दोबारा ऊपर चला आया। इस सपोर्ट को, कौन से सपोर्ट को, इस सपोर्ट को लेते हुए तो मार्केट ये कर सकता है आपके साथ भी कि अगले दिन कल मार्केट अगर गैप डाउन भी खुलता है तो पहले शुरुआत में यहाँ पे एक नीचे चला जाए, मार्केट एक नीचे आपको दिखा दे, दोबारा मार्केट एंटर कर सकता है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि कम से कम 15 मिनट टाइम फ्रेम तक तो मार्केट को यहाँ पे रुकना पड़ेगा। सिर्फ नीचे जाके छूके चले आने से काम नहीं चलेगा, मार्केट को सस्टेन करना पड़ेगा इस सपोर्ट के नीचे, तब जाके मार्केट बड़ा पैसा देगा। क्योंकि ज्यादा चांस क्या है, यहाँ पर कौन है, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ बायर्स ही मौजूद है। अगर बायर्स के साथ लड़ना है तो पहले मार्केट को इस जगह पे कंसोलिडेट करके फिर ब्रेकडाउन देना पड़ेगा। बात रही कंसोलिडेशन की, वो शुरू हो चुका है, इसमें कोई दो राय है ही नहीं, कंसोलिडेशन शुरू हो चुका है। अब बारी है किसी दो दिन के ब्रेकडाउन की। अब दो दिन का अर्थ क्या है, यहाँ पे यहाँ पे सपोर्ट के नीचे मार्केट अगर दो रेड कैंडल बना दे, जिसका हमें आशंका बहुत ज्यादा लग रहा है, उसका सबसे पहला कारण है ये इनसाइड कैंडल। ये इनसाइड कैंडल दो प्रकार से काम करेगा। नंबर वन, मार्केट जैसे ही शुरू होगा, हो सकता है मार्केट गैप अप ओपन हो और मार्केट धीरे करके पहले ऊपर जाए और फिर धड़ाम से नीचे आए, और ये आपके लिए समय सबसे सही होगा। ऐसे समय पे सबसे ज्यादा देखा गया है कि मार्केट में गिरावट के लिए अब एक रेड कैंडल भी अगर यहाँ पे नीचे आ जाएगा ना, इस ट्रेंड, ये जो सपोर्ट है इसके नीचे, तो अगले दिन मान लीजिए कल सोमवार है और सोमवार को अगर एक रेड कैंडल यहाँ पे अगर बन जाता है और रेड कैंडल इस सपोर्ट के नीचे डे टाइम फ्रेम पे, मतलब कल साढ़े तीन बजे अगर इसके नीचे क्लोज करता है, यहीं पे कहीं इक्कीस हजार आठ सौ, इक्कीस हजार साढ़े आठ सौ, कहीं पे भी, तो फिर मंगलवार को हमको ये बड़ा तेज और तेज गिरावट देखने को मिलेगा। लेकिन ये तभी गिरावट होगा जब मार्केट डे टाइम फ्रेम पे इस सपोर्ट के नीचे क्लोज देगा। जब तक क्लोज नहीं होगा बड़ी गिरावट नहीं आएगी, इसको याद रखिएगा। इसका मतलब ये कि कल मार्केट खुलते ही पुट लेके बैठ जाएंगे तो बुरी तरह आप फंसेंगे। मार्केट को समझने के लिए पहले हो सकता है मार्केट यहाँ पे कुछ देर वक्त बीता है फिर ब्रेकडाउन देगा, सबसे अच्छा वही होगा और सबसे नैतिक पूर्ण काम भी आपका वही होगा। अभी फिलहाल हम थोड़ी देर के लिए आगे चलेंगे और ये भी देखेंगे कि मार्केट अभी ऑप्शन चेन में किस रेंज से, किस मुकाम से मार्केट अभी आपको कॉल राइटर और पुट राइटर दिख रहे हैं, जिसको देख के आप अच्छे से ट्रेड ले सकते हैं। चलिए चलते हैं। फिलहाल मार्केट बंद हुआ है 22,023 पे और सबसे ज्यादा अगर पुट राइटिंग फिलहाल मार्केट में हमको कहीं इस लेवल पे दिखाई दे रहा है तो सबसे पहले दिखाई दे रहा है यहाँ पर। ध्यान से देखिएगा, ये माफ कीजिएगा, ये जो जगह है, मतलब 21,900 पे। मतलब ये हुआ कि मार्केट जब नीचे गिरेगा और मार्केट 21,900 के पास आएगा, एक चांस जरूर होगा कि मार्केट वहां से बाउंस बैक करे। किसी कारण से उस लेवल को भी छेद करने में मार्केट सक्षम रहता है तो 21,800 उसके लिए और मजबूत रहेगा। देखिए यहाँ पे अगर देखेंगे तो आप कॉल राइटर सिर्फ 2000 है और पुट राइटर यहाँ पे लगभग 16,000 है, मतलब 8 गुना ज्यादा है। पर याद रखिएगा मार्केट में जब गिरावट आती है तो मार्केट किसी सपोर्ट को मानता नहीं है। पर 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 मार्केट जब नया खुलेगा, मार्केट जब सुबह सुबह खुलेगा, तब मार्केट में ये चीज आप बिल्कुल देख पाएंगे कि उस वक्त मार्केट इन सब लेवल्स को बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट करता है और मार्केट इसी के अनुरूप, इसी के अनुकूल काम करता है। पर वहां पे मार्केट अगर कुछ देर ठहरने लगे, जैसे कि मैं बात करूं 10 बजे, 10:30 बजे, 11 बजे, अगर मार्केट इन सब रेंज पे आके मार्केट अगर ठहर जाए और इंतजार अगर करे कि अब ब्रेकडाउन देना है तो पॉसिबल है। तभी कितना भी ज्यादा कॉल राइटर हो, कितना भी ज्यादा पुट राइटर हो, मार्केट को इस बात की थोड़ी भी परवाह नहीं होती अगर मार्केट ठहरा रहे। हाँ, मार्केट अगर मोमेंटम में रहे तो ज्यादा चांसेस होता है कि आप यहां से वापस चले जाएंगे और यहां से भी वापस चले जाएंगे, मतलब ऊपर से भी नीचे आ सकता है मार्केट, नीचे से भी ऊपर जा सकता है। लेकिन अब बात आती है कि हम, हमें वापसी कब मिलेगी। मार्केट रिवर्स अगर नीचे से ऊपर जाता है तो रिवर्स कहां से होगा? वो जगह है बाईस हजार ढाई सौ का। यहां पर पुट राइटर देखिए सिर्फ यहाँ पे लगभग 5000 के आसपास है और यहाँ पे कॉल राइटर लगभग 22,000 है। उसके ऊपर जाएंगे तो मार्केट यहाँ से और नजदीक बाईस हजार तीन सौ पे सबसे ज्यादा है 79,000 और यहाँ पे लगभग पुट राइटर्स है यहाँ पे सिर्फ 12,000। तो कुल मिला के मार्केट जैसे ही इस रेंज में पहुंच जाएगा, किस रेंज में, बाईस हजार दो सौ, बाईस हजार ढाई सौ, इस रेंज में जैसे मार्केट चला आता है, याद रखिएगा मार्केट में गिरावट के बादल शुरू हो जाएंगे। लेकिन ये बात कब के लिए, किस समय के लिए? मार्केट जब मान लीजिए मार्केट गैप अप खुला, ठीक है, मार्केट गैप अप खुला और खुलने के बाद कभी कभी आप देखते हैं ना मार्केट लगातार फट से एक बड़ा सा कैंडल बना देता है। ये कैंडल उसी समय बनेगा और मार्केट अगर उस समय नीचे से ऊपर बड़ा तेज जा रहा है या धीरे धीरे कैसे भी जा रहा हो, कम से कम 15-20 मिनट के अंदर तो 22,200 के रेंज के आसपास जैसे ही पहुंचेगा मार्केट वहां से फॉल करना शुरू होगा। ये आपके लिए सही समय रहेगा सेल ऑन राइस का। बहुत लोग कहते हैं ना sell on rise, sell on rise, sell on rise का मतलब सेल ऑन राइज मतलब जब मार्केट ऊपर की ओर उठेगा उस समय आपको बेचना है। तो ऊपर की ओर मतलब रेजिस्टेंस के पास बेचना है। तो रेजिस्टेंस कहां पे है? रेजिस्टेंस है 22,200, 22,250, 22,300, ये सारे रेजिस्टेंस एरिया है, ये जोन है। मार्केट इस एरिया में आएगा सुबह सुबह, नौ बज के बीस मिनट, नौ बज के पच्चीस मिनट, नौ बज के तीस मिनट, तो बहुत बहुत ज्यादा प्रोबेबिलिटी होगा कि मार्केट इस रेंज से वापस आ जाएगा। तो यहाँ पे आप पुट लेके काम कर सकते हैं। देखिए मार्केट में आए हैं तो छोटी-छोटी बातों का अनुकरण करना पड़ता है, तब जाके मार्केट अच्छा आपको पैसा दे सकता है। अब मैं आपको 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे भी जाके कुछ नया दिखाने की मैं कोशिश करूंगा। वहां से भी एक बहुत शानदार ट्रेंड लाइन गुजरा है, जिस ट्रेंड लाइन को मार्केट कल रिस्पेक्ट करेगा जरूर, उस ट्रेंड लाइन के बारे में जान लेते हैं और ये देख लेते हैं कि कल हमारे लिए सबसे बेस्ट लेवल कौन सा रहने वाला है। निफ्टी के 15 मिनट के टाइम फ्रेम को अगर हम नजदीक से देखेंगे तो सबसे पहले हमें दिखता है कि ये एक मार्केट रेजिस्टेंस को फॉलो कर रहा है। ये लगभग 13 तारीख से मार्केट का इस रेजिस्टेंस का नया निर्माण हुआ था, जो बैंक निफ्टी से थोड़ा अलग है, पर मार्केट इसको फॉलो जरूर कर रहा है। किस तरीके से फॉलो कर रहा है ध्यान से देखेंगे तो मार्केट 13 तारीख को गैप अप ओपन हुआ और यहाँ पे एक नया पॉइंट बनाया, नया रेजिस्टेंस यहाँ पे तैयार हुआ और मार्केट 13 तारीख को आपको याद ही होगा लगातार बड़ा फॉल हुआ था और उस दिन फॉल होने के चक्कर में मार्केट ने सबसे पहला एक यहाँ पे लो लगाया। ये लो फरवरी के 15 तारीख को भी हमने देखा था, आपको मैं थोड़ी देर पहले मैंने डिस्कस किया इस बात को। और इसी के चलते मार्केट फिर 14 तारीख को बुलिश रहा। ये दो दिन पूरा विपरीत रहा, 13 तारीख को गिरावट, 14 तारीख को चढ़ाई, और इस चढ़ाई के चलते मार्केट में दोबारा इस रेजिस्टेंस को टच किया, फिर वहां से नीचे गिरावट आया। 15 तारीख को मार्केट में पहले गिरावट, फिर सस्टेनेबिलिटी और कंसोलिडेशन, मार्केट दोबारा इस, इस जगह को फिर से छुआ है। अब आगे क्या, आगे ये होगा कि मार्केट कल ज्यादा से ज्यादा चांसेस तो है मार्केट की गैप डाउन का। अगर मार्केट गैप डाउन होता है तो कम से कम मार्केट जब तक 21,911 को ना छू ले, बेहतर होगा कि ये नो ट्रेड जोन कहलाएगा और आप इसमें ट्रेड ना लें, क्योंकि इस जगह पे हाँ जब तक ये क्लोज है, देखिए क्लोज पूरी तरीके 15 तारीख का क्लोज नहीं है, लेकिन इस मार्केट ने 13 तारीख का भी लो लगाया है और 14 तारीख का भी, इसलिए मैंने इसी को अभी रखा है। 15 तारीख के क्लोज को मैंने नहीं रखा, माफ कीजिए 15 तारीख के लो को मैंने टच नहीं किया है। ये 13 तारीख और 14 तारीख और उससे पहले का भी सपोर्ट बना हुआ है, तो मार्केट जरूर यहां तक गिरेगा अगर मार्केट कल क्लोज के नीचे खुलता है तो मार्केट में ये गिरावट हम देख सकते हैं, लेकिन ये गिरावट बहुत तेज हो सकता है। कई बार होता है आप गिरावट जैसे मार्केट गिरने लगता है गिरने लगता है, आप सोचते हैं चलो ले लेते ले लेते, कई बार होगा कि जैसे मार्केट यहाँ पे आ जाएगा तो ये बहुत बेस है, बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, यहाँ से मार्केट जरूर वापस जा सकता है। तो आप पहले से पुट लेके बैठ जाएंगे, होगा कि मार्केट यहाँ पे टच करेगा, दोबारा रिवर्स करेगा, आपका प्रीमियम डीके होगा और यहाँ पे मार्केट कंसोलिडेट भी कर सकता है जब तक मार्केट दोबारा इस ट्रेंड लाइन को छू के वापस ना आ जाए। तो सबसे बेहतर क्या है, सबसे बेहतर है कि मार्केट यहाँ पर आए और यहाँ पे कुछ समय बिताए, आधा घंटा पौन घंटा, उसके बाद अगर ब्रेकडाउन दे, याद रखिएगा पैसा जो तगड़ा बनेगा वो देखने लायक, सुनने लायक, समझने लायक होगा, क्योंकि ये सपोर्ट बहुत पुराना है। इस सपोर्ट को नया मत समझिए, ये सिर्फ कल परसों नरसों नहीं बना है, ये महीनों पुराना सपोर्ट है जिसको मार्केट जरूर तोड़ने के लिए अपनी पूरी ताकत लगाएगा, क्योंकि मार्केट अच्छा खासा अभी ट्रेंड लाइन के नीचे चल रहा है और इस ट्रेंड लाइन के भी नीचे। हाँ, दूसरी बात क्या होगा, मार्केट कल अगर यहाँ पे गैप डाउन भी खुलता है, पर धीरे धीरे अगर मार्केट इस ट्रेंड लाइन को भी अगर ब्रेकआउट देता है तो मार्केट में हमको फिर से दोबारा पिछले जो पिछला जो हमारा एक जो ट्रेंड लाइन जहां से गुजर रहा था उस तक हम जरूर पहुंच सकते हैं। मतलब ये हाई आप देख रहे हैं चौदह तारीख का, तो मार्केट चौदह तारीख के हाई तक पहुंच सकता है इस ट्रेंड लाइन से ऊपर, क्योंकि ये चौदह तारीख का हाई ये ट्रेंड लाइन का है, कौन सा, जो सबसे बड़ा ट्रेंड लाइन जो गुजर रहा है। तो लेवल्स कैसे आएंगे खुल के कि मार्केट अगर कल किस का, किसी कारण से इस ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट देगा तो मार्केट पहुंचेगा कहां तक, सीधा बाईस हजार दो सौ तक पहुंचेगा। जो हमने थोड़ी देर पहले हमारा हमने ऑप्शन चेन में भी देख लिया है कि मार्केट का सबसे ज्यादा कॉल राइटिंग कहां से शुरू हो रहा है, दो सौ से शुरू हो रहा है। बाईस हजार दो सौ, बाईस हजार दो सौ, बाईस हजार दो सौ पचास और बाईस हजार तीन सौ। ये लेवल बड़ा स्ट्रॉन्ग लेवल है किसके लिए, कॉल राइटर्स के लिए। तो मार्केट जब यहाँ पे पहुंचेगा और यहाँ पे पहुंचने के बाद बहुत ज्यादा ये संभावना होगी कि मार्केट यहाँ से गिरेगा। यही वो जगह था, इसलिए मैंने कहा कि सबसे पहले आपको ट्रेंड लाइन को ध्यान में रख के बातें करनी चाहिए। ट्रेंड लाइन को ध्यान में रख के अगर चीजों को समझने लगेंगे, ट्रेंड लाइन के साथ साथ ऑप्शन चेन, दिमाग में ये सारे लेवल्स अगर पहले से क्लियर होना, कम से कम आप गलत ट्रेड तो नहीं लेंगे। बहुत बार होता है ना कि हम मार्केट के रुझान को देख के ट्रेड ले लेते हैं। रुझान का मतलब एक कैंडल बड़ा सा बन गया हम तुरंत कॉल ले लेते हैं, एक कैंडल बड़ा सा बन गया रे, नीचे रेड कैंडल बन गया तुरंत हम उसमें ले लेते हैं, पुट ले लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल अचानक मार्केट एक कैंडल में मान लीजिए मार्केट डेढ़ सौ पहुंच जाए, दो सौ पहुंच जाए, बाईस हजार दो सौ के आसपास पहुंच जाए या बाईस हजार डेढ़ सौ तक पहुंच जाए, आप सोचेंगे अरे मार्केट में बाइंग आ गया, बड़ा कैंडल बन गया। कैसे? जैसे कि ये वाला, ये बारह तारीख का कैंडल आपको याद होगा, अचानक मार्केट ने बड़ा सा खाई लगाया, जिन्होंने बड़ा कैंडल देख के यहाँ पे कॉल लिया, मार्केट अगले बीस बीस पच्चीस मिनट, तीस मिनट के, पैंतालीस मिनट के अंदर मार्केट फिर दोबारा गिरा। इसीलिए कहते हैं जब तक आप लेवल्स को नहीं समझेंगे मार्केट आपको पैसा नहीं देगा, क्योंकि ये जो जहां से मार्केट वापस आया है, वापस कहां से आया था, मार्केट वापस आया था, एक मिनट माफ कीजिएगा, मार्केट वापस कहां से आया था आप ध्यान देंगे तो ये ट्रेंड लाइन के पास से मार्केट वापस आया था। इसीलिए मार्केट, इसीलिए ट्रेंड लाइन लेवल्स हमारे लिए बेहद जरूरी होता है। चीजों को समझने की जरूरत है। थोड़ा बहुत अगर समझ गए तो समझिए कि बस आपका नैया पार हो जाएगा इस Option Trading में। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो मिलता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद।